Hello students, welcome back in class 6th. Students, in yesterday class we had studied our rural community. कल के क्लास में हमने क्या पढ़ा था? कल के क्लास में हमने अपने ग्रामीण समुदाय के बारे में पढ़ा था। And students, today we will know about our urban community. आज हम लोग किस चीज़ के बारे में जानेंगे? हमारे शहरी समुदाय के बारे में जानेंगे। So let's we move toward today's topic. अब हम आज के टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। Let's see, life in towns and cities is life in towns and cities is comparatively smooth and comfortable. Comfortable means आरामदायक और स्मूथ मीन्स आसान। शहरों का जो जीवन होता है वो या नगरों का जो जीवन होता है वो कैसा होता है? आसान होता है और आरामदेह होता है। यहाँ लिखा है कंपैरेटिवली, किससे तुलना कर रहा है? यानी कि गाँवों से। अगर हम गांव और शहर के जीवन को देखेंगे तो शहरी जीवन सही मायने में आसान और कंफर्टेबल यानी आरामदायक होता है। ड्यू टू द इंडस्ट्रियलाइजेशन, ये जो औद्योगिकरण, बढ़ती उद्योग, दिन ब दिन इंडस्ट्री जो बढ़ती चली जा रही है उसको इंडस्ट्रियलाइजेशन कह रहे हैं। Set up many and more industry in different different cities of our countries and even the world is known as industrialization. तो दिन ब दिन जो जन ये उद्योग विभिन्न शहरों में, हमारे कंट्री में या दुनिया के कई देशों में लगातार सेटअप हो रहे हैं, उसे ही हम इंडस्ट्रियलाइजेशन कहते हैं। तो due to the industrialization job sorry job opportunities in cities, एक तो कि शहरों में उद्योग बस रही है, दूसरी शहर में रोजगार की अवसर, अपॉर्चुनिटी मीन्स अवसर, हैव इंक्रीज कंसिडरेबली। कंसिडरेबली को वैसे बहुत ऐसे तो कंसिडर करना मीन्स विचार, बहुत विचार का बात होना, महत्वपूर्ण होना, लेकिन यहाँ पे कंसिडर कंसिडरेबली का मतलब हो जाएगा बहुत। तो शहरों में उद्योगों की संख्या तेज़ी से बढ़ रही है और उद्योग जब बस रहे हैं तो उसमें काम करने के लिए वर्कर चाहिए, स्टाफ चाहिए, लेबर चाहिए, तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ भी बढ़ रही है। तो इस तरह से ये इंक्रीज कंसिडरेबली तेज़ी से बढ़ रही है। The basic amenities like drinking water, जो बहुत ही ज़रूरी सुविधा, बेसिक एमिनिटीज़ मीन्स जो ज़रूरी सुविधाएं हैं, like drinking water, electricity, dispensaries and hospitals, schools and college, availability of good of goods of daily requirements Food, textiles, hardware ETC. अब एक एक करके सबको समझाती हूँ किसका मतलब क्या होता है। ड्रिंकिंग वाटर मीन्स पीने का पानी, इलेक्ट्रिसिटी बिजली, डिस्पेंसरीज मीन्स दवा खाना भी होता है और चिकित्सालय भी होता है, हॉस्पिटल मीन्स अस्पताल आप जानते हैं, स्कूल एंड कॉलेज भी आप जानते हैं। Availability of goods, goods means सामान होता है, डेली रिक्वायरमेंट जो दैनिक हमारे दिन ब दिन जरूरी जो सामान हम अपने रोज़मर्रे की ज़िंदगी में जो सामान का उपयोग करते हैं, दैनिक जीवन में जिन सामानों का उपयोग करते हैं, तो ये हुआ availability of goods of daily material. Availability means उपलब्धता, तो हमारे रोज़मर्रे की ज़िंदगी में उपयोग किए जाने वाले सामान की उपलब्धता शहरों में होती है, मार्केट होते हैं, जो सामान की ज़रूरत हो मार्केट से जाकर खरीद लो। फूड खाने का सामान, टेक्सटाइल कपड़े, हार्डवेयर जो आपका ट्रांसपोर्ट हो गया, विभिन्न प्रकार का डिफरेंट प्रकार का जो व्हीकल्स हैं उसमें लगने वाला सामान हुआ, या आपकी बिल्डिंग वगैरह बनती है उसमें लगने वाला सामान हुआ, तो ये जो लोहे लक्कड़ का सामान होता है वो सब हार्डवेयर। तो ये आ, आप समझ गए कि इन सब चीज़ों की जो बेसिक कम्युनिटीज़ है, लोगों की ज़रूरी सुविधा है, ये सब चीज़ें शहरों में मिलती है। क्या लिखा है? Available in abundance. Abundance means प्रचुर मात्रा में, अधिक मात्रा में, तो भारी मात्रा में ये सब शहरों में मिल जाती है। This has attract the people from people from rural areas to come and settle in cities. अब ये जो ऊपर जितनी सुविधाएँ हमने पढ़ा, ये रूरल एरियाज के पीपल को, ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को अट्रैक्ट, आकर्षित कर रहा है, अपनी ओर खींच रहा है। क्या करने के लिए? टू कम, शहरों में आने के लिए, एंड सेटल इन सिटीज़, और नगरों में, शहरों में बसने के लिए। But with more and more people, लेकिन अधिकांशतः और अधिकांशतः लोगों के साथ, फ्रॉम द रूरल एरियाज, गांव से जो आ, लोग आ रहे हैं, या टाउन एंड सिटीज़ के जो लोग हैं, या गांव से भी जो लोग आ रहे हैं शहरों में, तो उनमें से अधिकांशतः लोगों के साथ क्या हो रहा है, लिखा है have become over populated and scarce in basic amenities. Scarce in basic amenities. जो गांव से लोग आ रहे हैं या शहर और नगर के जो लोग हैं, तो पहले से तो शहर और नगर के लोग हैं ही, दूसरे जो ग्रामीण क्षेत्र से गाँव से लोग आ रहे हैं, और इससे क्या हो रहा है, शहर ओवर पॉपुलेटेड, शहरों में अधिक जनसंख्या हो जा रही है। तो आपको एक एग्जाम्पल एक दिन हम और बताए थे कि ओवर पॉपुलेशन वाला आपके पापा की सैलरी और आपके भाई बहन वाला एग्जाम्पल दिए थे, तो फिर से ध्यान में उसको लीजिएगा कि जब उत-, पैसा उतना ही है और जब उसमें सुविधा उठाने वाले लोगों की संख्या बढ़ जाए तो स्कारसिटी तो होगी, अभाव तो होगा, तो इस तरह से ये सारी सुविधाओं में कमी पड़ जाती है अधिक पॉपुलेशन की वजह से।
In spite of tremendous development in the field of transport, ये ट्रमेंडियस मीन्स अपार, तो अपार डेवलपमेंट हो रहा है, विकास बहुत ज़्यादा हो रहा है। In the field of transport के क्षेत्र में रोड्स भी बन रहे हैं, तो लेकिन उसके बावजूद भी ये सब कुछ है, लेकिन फिर भी क्या हो रहा है, the roads are over crowded. Roads जो है वो ओवर क्राउडेड, बहुत ज़्यादा भीड़ भाड़ हो जा रही है, बहुत भीड़ भर जा रही है रोड्स पे। डिस्पोजल ऑफ सिटी वेस्ट, आप देख रहे हैं शहरों की गलियों में जो शहरी कचरा, डिस्पोजल ऑफ सिटी वेस्ट, शहरी कचरा जो होता है या शहर, शहर में जो सामान यूज करते हैं, डिस्पोजल, डिस्पोजल वाले सामान को यूज करते हैं, जैसे रैपर हो गया या थर्मोकोल की थाली हो गई, प्लास्टिक का जो वाटर गिलास हो गया, वो सारे चीज़ शहरों में आप गलियों में देखते हैं बहुत ज़्यादा इधर उधर फेंका रहता है। लैक ऑफ प्रॉपर सैनिटेशन, अब शहरों में भीड़ अधिक होने की वजह से सरकार उतनी सुविधा प्रोवाइड नहीं करवा पाती है, इसलिए प्रॉपर सैनिटेशन जो सफाई की समुचित व्यवस्था होनी चाहिए उसका अभाव पाया जाता है। एंड ड्रेनेज, शहरों की अधिकांशतः गलियों में आप नालियों को देखते हैं, शहरों की गलियों में ही बह रही है, उसको भी मेंटेन नहीं करवाया जाता। Scarcity of clean drinking water, पीने की पानी का भी अभाव हो जाता है। ये सब किन कारणों से होता है? एंड it's एक्सेट्राज लिखा है, ये सब किन कारणों से होता है? ये सब ओवर पॉपुलेशन की वजह से होता है। Are making the city life difficult, अब कह रहा है कि ये सारी जो चुनौतियाँ हैं जो स्कारसिटी लोगों के सामने दिखाई दे रही है, पीने की पानी की, नाली गली की समुचित व्यवस्था नहीं है, शहरी कचरों को सही जगह पे ले जा, आ, फेंकने की सुविधा नहीं है, तो ये सब शहर के लाइफ को क्या बना दिया है, डिफ़िकल्ट बना दिया है। Unfortunately the economic and unfortunately the economic and social inequalities, sorry, unfortunately the economic and social inequalities are increasing which cause unrest and social tension. दुर्भाग्यवश, अनफॉर्चुनेटली मीन्स दुर्भाग्यवश, the economic and social inequalities, जो आर्थिक और सामाजिक असमानता है, ये क्या हो रहा है, आर इंक्रीजिंग, बढ़ती चली जा रही है। Which cause, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, अनरेस्ट मीन्स होता है अशांति या व्यस्तता, जिसकी वजह से लोगों, लोग बेचैन हो रहे हैं, एंड सोशल टेंशन, सामाजिक तनाव भी उत्पन्न हो रहा है। अब असमानता होगी, जो अमीर होगा वो गरीब हो, कल भी हम लोग पढ़े थे, आ, ग्रामीण क्षेत्रों में भी पढ़े थे कि रूरल इनडेप्टनेस, जमींदार लोग गरीबों को कर्ज के बोझ से लाद देते हैं तो वो बेचारे परेशान रहते हैं। शहरों में भी इस तरह की सामाजिक और आर्थिक असमानताएँ हैं, जिसकी वजह से शहरों में भी जो गरीब तबके के लोग हैं, जो पुअर पीपल हैं, आ, या जो डाउन ट्रोडन पीपल हैं, उन लोगों में के मन में अशांति, बेचैनी, भूखमरी और सामाजिक तनाव जैसी स्थिति बनी ही रहती है शहरों में भी। नोट yet village, even in cities also. ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ ग्रामीण क्षेत्रों में ही वो समा ग्रामीण क्षेत्र के लोग ही जो होते हैं वो इग्नोरेंस होते हैं, अज्ञानी होते हैं और वो ऊंच नीच अमीर गरीब का भेदभाव करते हैं, ऐसा नहीं है। शहरों में भी ये बना हुआ है। तब अब सवाल खड़ा होता है, how can we meet such challenges. इस प्रकार की चुनौती, चैलेंज मीन्स चुनौती, इस प्रकार की चुनौतियों से हम कैसे निपट सकते हैं। मीट का मतलब यहाँ पे निपटना हो, कैसे इसमें हम निपट सकते हैं इस प्रकार की चुनौतियों से, चाहे वो सामाजिक आर्थिक असमानता की बात हो या जो शहरी या ग्रामीण क्षेत्रों में होने वाली कमियों की बात हो। तो ये sir every community need a system of governance, governance every community needs a system of governance. अब हर समुदाय को इन सब चीज़ों से निपटने के लिए किस सिस्टम की ज़रूरत है? सरकारी तंत्र, सरकारी व्यवस्था की ज़रूरत है। इन एंशिएंट इंडिया, प्राचीन समय में क्या था? It was easily manage through village panchayat. ग्रामीण क्षेत्रों में तो ये चीज़ या पहले इतनी शहरों की संख्या थी नहीं, अधिकांशतः गांव ही था और भारत को गाँवों का देश कहा भी जाता है और पहले तो कहा ही जाता था, अभी भी भारत को गाँवों का देश ही कहा जाता है। तो गांव अधिक है, हम लोग पढ़े भी थे कि सिक्सटी सिक्स परसेंट पॉपुलेशन गाँव में रहती है और थर्टी थ्री परसेंट में से भी कुछ और जो है वो फ्रिंगर क्षेत्र यानी कि शहर के किसी उपांत क्षेत्र में रहते हैं, शहर के बहुत दूर किनारे वाले क्षेत्र में रहते हैं, ना तो वो गांव होता है ना शहर। शहरों में बहुत कम यानी कि thirty one point two percent population ही शहरों में वास करती है। तो पहले गाँव में गांव ही अधिकांशतः होता था। तो एंशिएंट इंडिया की बात कर रहे हैं तो किसके द्वारा इजीली मैनेज्ड, आसानी से मैनेज होता था? विलेज पंचायत। गाँव को बढ़िया ढंग से हैंडल करने के लिए, गाँव में लोगों को जस्टिस देने के लिए, न्याय देने के लिए या गाँव के लोगों को सुविधा प्रोवाइड करने के लिए विलेज पंचायत होता था, गाँव पंचायत होता था। आप हिम्मत वाला पिक्चर को भी देखा होगा आपने, जो विलेज पंचायत की पुरानी व्यवस्था थी। तो लेकिन तब उसमें आप क्या देखे होंगे, उस पिक्चर में देखे होंगे कि उस समय विलेज पंचायत का जो हेडमैन होता था, मुखिया जो होता था, वो काफ़ी हार्ड होता था और हार्ड एंड फास्ट रूल वो चलाता था, जिससे लोगों को परेशानी होती थी। क्योंकि उस समय डेमोक्रेटिक सिस्टम नहीं थी। डेमोक्रेटिक सिस्टम मीन्स लोकतंत्र, मीन्स जनता का शासन, जनता को सर्वोपरि मानना, उस क्षेत्र में रहने वाले लोगों को ही सर्वोपरि मानना, उसी के मन के अकॉर्डिंग, उसकी सुविधा के अकॉर्डिंग काम करना। लेकिन उस समय ये लोकतंत्र वाला सिस्टम नहीं था। बट आफ्टर इंडिपेंडेंस, अब स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद तो हमारे यहाँ लोकतंत्र हो ही गया।
तब भी फॉर्म किया गया। ऑल्सो तब ये भी ये जो विलेज पंचायत है, ग्राम पंचायत, ये स्वतंत्रता प्राप्ति के बहुत दिनों के बाद हालांकि फॉर्म हुआ, लेकिन फॉर्म किया गया। Also we have similar type of institution, हमारे पास उसी तरह ग्राम पंचायत की तरह ही इंस्टीट्यूशन है। अ, ग्राम पंचायत इन विलेज में, विलेज में ग्राम पंचायत है। And municipal bodies in cities, शहरों में ग्राम पंचायत का ही, जो ग्रामीण क्षेत्र में ग्राम पंचायत जिस तरह से व्यवस्थाओं को चलाती है, गांव की व्यवस्थाओं को चलाती है, वैसे ही नगरों और शहरों में म्यूनिसिपल बॉडीज होती है जो नगर और शहर की नागरिकों की सारी सुख सुविधाओं को ध्यान में रखकर काम करती है। तो इस तरह से ये अब शहरी और ग्रामीण दोनों क्षेत्रों के लिए ऐसा काम होने लगा। लेकिन बात है कि यहाँ आप कहेंगे कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद भी सिमिलर टाइप ऑफ इंस्टीट्यूशन लिखा है, just like ancient India. Not students, उस समय डेमोक्रेटिक सिस्टम नहीं था। जब विलेज पंचायत थे एंशिएंट इंडिया में तो डेमोक्रेटिक सिस्टम नहीं था, लेकिन आज हम डेमोक्रेटिक सिस्टम में जीते हैं, इसलिए उतनी हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। आज जनता के मन और मत के अनुसार ही हमारे ग्राम पंचायत में और म्यूनिसिपल बॉडीज में काम किया जाता है। ग्रा-, अगर जनता को सुख सुविधा नहीं मिलती है तो नेक्स्ट इलेक्शन में क्या हो जाता है, हम अपने जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं ग्राम पंचायत के और म्यूनिसिपल बॉडीज के, उनको चेंज करने की सोच लेते हैं। अब इस चीज़ का उनको भय बना रहता है तो वो क्या करते हैं, वो हमारी सुविधाओं, चूँकि हम हमारे वोट हमारे मत की वजह से ही तो उनकी सिलेक्शन होती है उस पोस्ट के लिए, ग्राम पंचायत का मुखिया बनने के लिए या म्यूनिसिपल बॉडीज का चेयरपर्सन बनने के लिए। तो उनको डर बना रहता है कि कहीं पब्लिक हमें नेगलेक्ट कर देगी तो फिर दिक्कत होगी। तो इन द सब्सिक्वेंट चैप्टर, अब लगातार आगे के चैप्टर में we shall study about the importance of working together to solve our problems. अब हम आगे के चैप्टर में लगातार पढ़ेंगे कि ये about the importance of working together, एक साथ मिलकर काम करने का महत्व क्या है और जो हमारे, जो हमारे प्रॉब्लम्स हैं ऊपर to solve our problems. Government system क्या है, लोकल सेल्फ गवर्निंग बॉडी, जो अभी हम थोड़ा बहुत ग्राम पंचायत और म्यूनिसिपल बॉडीज को पढ़ें, इन्हें लोकल सेल्फ गवर्निंग बॉडीज भी कहते हैं। तो इन सब के बारे में एक साथ जनता और सरकार मिल करके कैसे काम करती है, इन चुनौतियों ऊपर जो चुनौतियाँ ग्रामीण क्षेत्रों में और शहरी क्षेत्रों में हमने जाना, हमारे सामने जो मुश्किल परेशानियाँ और जो डिस्क्रिमिनेशन, ये सब चीज़ें जो हैं उनसे निपटने के लिए सरकार और जनता मिल करके किस तरह से कार्य करती है वो आगे के चैप्टर में पढ़ेंगे। And, uh, next students we have to know about do you know. अब आज हम लोगों को do you know के बारे में भी जानना है। तो there are about three hundred There are about 377 million people living in, अब कह रहा है कि लगभग लगभग 377 मिलियन पीपल जो है वो कहाँ रहते हैं? टाउन्स और सिटीज़ में रहते हैं। और टाउन एंड सिटीज़ की संख्या कितनी बता रही है? 7935। ये हमारी कंट्री के टाउन और सिटीज़ की संख्या है। अब 31.2% ऑफ टोटल पॉपुलेशन, ये जो हमारे हम पीछे भी लेक्चर में अभी बताया आपको कि ग्रामीण क्षेत्रों में कितनी पॉपुलेशन रहती है, 66%, और शहरी क्षेत्रों में हम आपको बताया कि 33% से भी कम, यानी कि यहाँ लिखा है 31.2% जो पॉपुलेशन है हमारी पूरी पॉपुलेशन की, जो 7935 टाउन एंड सिटीज़ में रहती है विद 377 मिलियन पॉपुलेशन के साथ। Every third Indian lives in city, हर तीसरा व्यक्ति, भारत का हर तीसरा व्यक्ति, हर तीन में से एक व्यक्ति कहाँ रहता है? सिटी में, शहरों में रहता है। Nearly 2 out of every 5 people in cities have no tap water. Nearly 2 out of every 5 बोल रहे हैं, हर 5 में से 2 व्यक्ति को जो है वो पानी की समुचित व्यवस्था नहीं मिल पाती है, पानी उन्हें नहीं मिल पाता है। There are more than 1600 languages spoken in India. 1600 से अधिक लैंग्वेज भारत में बोले जाते हैं, 1600 से अधिक भाषाएँ बोली जाती है। And there are more than 100 dance form in India. और लगता है लगभग लगभग 100 डांस के नृत्य के रूप हैं हमारे, जैसे आप लोग जानते हैं कथक हो गया, बिहू हो गया, भांगड़ा हो गया, गरबा हो गया, इस तरह से जो डांस फॉर्म है अलग-अलग स्टेट के, तो एक स्टेट में भी 3-4 तरह के डांस होते हैं। इस तरह से हमारे कंट्री में 100 से अधिक डांस फॉर्म है। And students, in this way the chapter has finished. So thanks students.